हेलो मेरे प्यारे छात्रों, आज आप सभी को इस वीडियो में ये बताने वाले हैं कि board परीक्षा को आप कैसे टॉप करें या आप मैक्सिमम परसेंटेज board के एग्ज़ाम में कैसे ला सकते हैं। अभी तक आप सभी ने कुछ भी नहीं पढ़ा है तो जो यहाँ पे पॉइंट बताने वाले हैं, केवल इस पॉइंट को आप ध्यान देते हैं तो आप आसानी से board के एग्ज़ाम में 95 प्रतिशत मार्क या इससे भी अधिक नंबर आप आसानी से ला सकते हैं। साथ में आप इन पॉइंटों को एकदम seriously daily by daily use करते हैं अपने लाइफ में तो आप board के एग्ज़ाम में टॉप भी कर सकते हैं। ठीक है, तो आज का वीडियो आप सभी के लिए, चाहे आप क्लास 10 के छात्र हों चाहे क्लास 12 के छात्र हों, सभी छात्रों के लिए आज का वीडियो बहुत विशेष होने वाला है। तो आप वीडियो को केवल लास्ट तक देखिए और सभी जितने भी नियम बताएंगे इन सभी नियमों को फॉलो कीजिए। board परीक्षा 2025 में पढ़ने वाले जितने भी छात्र हैं वो ध्यान से इस वीडियो को ज़रूर देखें। board परीक्षा में 95 प्रतिशत मार्क्स कैसे लाएं, आपको आसानी से लाने का तरीका बताएंगे। पहले अपने लाइफ में ये सेट कर लीजिए कि आप board के एग्ज़ाम में 80 प्रतिशत, पचासी प्रतिशत, नब्बे प्रतिशत या 95 प्रतिशत मार्क लाना है या नहीं लाना है। हम तो आपको ये कहेंगे कि आप सबसे अधिक नंबर यानी 95 प्रतिशत मार्क्स का टारगेट बनाएं कि हमको board के एग्ज़ाम में 95 प्रतिशत लाना है। जब आप अधिक परसेंटेज का टारगेट बनाते हैं तभी आप अच्छे तरीक़ा से आप मेहनत करेंगे और board एग्ज़ाम में टॉप करेंगे। अब देखिए आपको क्या करना है कि जो छात्र अभी तक कुछ नहीं पढ़े हैं वो छात्र क्या करें और कैसे अपनी तैयारी शुरू करें। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे आपको कुछ पॉइंट बताने वाले हैं। देखिए टॉपर कैसे पढ़ते हैं, यानी जो board के एग्ज़ाम को टॉप करते हैं वो किस प्रकार से पढ़ते हैं जिससे board के एग्ज़ाम में टॉप कर जाते हैं। टॉपर आप भी बनेंगे, बस जितने भी नियम बताएंगे इसको ध्यान से देखिए। यही टॉपर जो होते हैं फॉलो करते हैं और जिस प्रकार से बताएंगे इसी प्रकार से टॉपर पढ़ते रहते हैं। देखिए टॉपर बनने के लिए क्या करें, आपको टॉपर बनना है तो आपको क्या करना चाहिए इस पे ज़रूर आपको ध्यान देना चाहिए। पहले नंबर देखिए, पढ़ने से पहले आपको पहले ये पता होना चाहिए कि आप क्लास 10 के छात्र हैं तो आपका सिलेबस क्या है और क्लास 12 के छात्र हैं तो आपका सिलेबस क्या है, ये जानना सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। ठीक है, अब देखिए सबसे पहले आप सिलेबस अपना देख लीजिएगा, सिलेबस क्या है, सिलेबस को पहले एक जगह लिख लीजिएगा। अभी तक आप सिलेबस के बारे में नहीं जानते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, आपको पूरा सिलेबस प्रत्येक सब्जेक्ट का अलग-अलग बता देंगे आप सभी को। ठीक है, हर विषय में कितने चैप्टर हैं, यानी कि आप क्लास दस के छात्र हैं तो उसमें कितने चैप्टर हैं, कौन से चैप्टर में कितने नंबर का क्वेश्चन बोर्ड के एग्जाम में पूछता है, कौन सा टॉपिक सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, कहाँ से बोर्ड के एग्जाम में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछता है, उसको ज़रूर एक जगह लिखें। लिख के उस पॉइंटों को वो उस इम्पोर्टेंट जो टॉपिक उसको ज़रूर तैयार करें। अगला देखिए टॉपर क्या करते हैं कि किस चैप्टर से कितने मार्क्स आते हैं उसको नोट करें कि आपका पहले चैप्टर से कितना नंबर का प्रश्न पूछा जाता है, किस टॉपिक से बहुविकल्पी प्रश्न बनता है, किस टॉपिक से आपका लॉन्ग क्वेश्चन बनता है, ये सभी आपको ज़रूर करना चाहिए, तभी आप जाकर टॉप करेंगे। आप गधों जैसा पढ़ते रहेंगे, खाली किताब पढ़ना है, खाली किताब पढ़ना है, तो उस तरह पढ़ेंगे तो आप केवल सत्तर से पचहत्तर के बीच परसेंटेज ही ला सकते हैं, आप कभी भी 95 प्रतिशत नहीं ला सकते हैं, ठीक है। तो आपको गधों की तरह नहीं पढ़ना, स्मार्ट वर्क करना है और जो टॉपिक बता रहे हैं उस तरह आप स्मार्ट वर्क करें, ठीक है। अब देखिए आपको क्या करना है, इसके बाद आपको क्या करना है कि पूरी प्लानिंग बनाना है, ठीक है। प्लानिंग देखिए कैसे आप बनाएंगे, तो यहाँ पे ध्यान दीजिए। जैसे आपको प्लानिंग बनाना सिखाते हैं कि कैसे आप प्लानिंग बनाएंगे। जैसे आप हिंदी है, ठीक है, हिंदी है तो हिंदी का पहले आप सिलेबस लिख लीजिए कि सिलेबस क्या है। आप पूरा सिलेबस लिखेंगे। सिलेबस लिखने के बाद उसमें कौन से टॉपिक से, ठीक है, टॉपिक से लॉन्ग क्वेश्चन आता है और कौन से टॉपिक से आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यानी बहुविकल्पी प्रश्न पूछा जाता है और कि कौन से चैप्टर से कितने नंबर का आपका मार्क आने वाला है, उसको पूरा लिखें। लिखने के बाद इसी तरह प्रत्येक सब्जेक्ट को इसी प्रकार, जैसे हिंदी हो गया, गणित हो गया, अंग्रेजी हो गया, जितने भी सब्जेक्ट आपके हैं सभी सब्जेक्ट का एक प्लानिंग बना लीजिए। प्लानिंग बनाने के बाद आप एक बेस्ट टाइम टेबल सेट कीजिए, ठीक है। बेस्ट टाइम टेबल, कम से कम टाइम टेबल आपका चार से लेकर पाँच घंटा का होना चाहिए, जिसमें आप प्रत्येक सब्जेक्ट को प्लानिंग बनाने के बाद प्रत्येक सब्जेक्ट को डेली बाय डेली, देखिए एक दिन पढ़ने से तो काम चलेगा नहीं, डेली बाय डेली आपको उन टॉपिकों को पढ़ना पड़ेगा जो सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। तो ये इस तरह से प्रत्येक सब्जेक्ट का आप टाइम टेबल बना लीजिए और साथ में सेट कर लीजिए कि किस सब्जेक्ट को सुबह पढ़ना है, किस सब्जेक्ट को शाम को पढ़ना है, कब मैथ पढ़ना है, आप एक प्लानिंग के साथ उसको पढ़िएगा। तो ये होता है आपका बेस्ट प्लानिंग, ठीक है। अब देखिए आपको क्या करना है। देखिए यहाँ पे 2025 में जो बोर्ड एग्ज़ाम होने वाला है, तो आप सभी को पता है कि जब ये वीडियो बना रहे हैं तो आपका जुलाई का महीना लगभग में समाप्त हो चुका है। अब आप अगस्त से पढ़ के कैसे आप टॉप कर सकते हैं या 95 प्रतिशत मार्क ला सकते हैं। तो आपके पास देखिए अगस्त है, सितंबर है, अक्टूबर है, नवंबर है, दिसंबर है, जनवरी है और फरवरी। आपको पता है कि फरवरी में आपका बोर्ड का एग्ज़ाम पंद्रह के बाद, पंद्रह तारीख के बाद आपका बोर्ड का एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। तो आप यहाँ पे जनवरी महीना ही मान के चलिए कि जनवरी महीना तक ही आपको पढ़ना। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, आपके पास टोटल छः महीना है। अब छः महीना आप आसानी से पढ़ के आप बोर्ड को एग्ज़ाम को टॉप कर सकते हैं। लेकिन टॉप करेंगे कैसे? तो आप अभी से जो प्लानिंग आपको सिखाए हैं, यदि अभी तक आपने कुछ नहीं पढ़ा है तो आप जो प्लानिंग आपको बताएँ इस प्रत्येक सब्जेक्ट का आप एक प्रॉपर नोट्स बनाएँ, ठीक है। प्रॉपर नोट्स बनाने का मतलब है कि अपना पहले टॉपिक देख लीजिए, किस टॉपिक से कितने नंबर का क्वेश्चन पूछ रहा है, उसको एक जगह लिखिए और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन का एक नोट्स बना लीजिए, जिससे आप बोर्ड के एग्जाम देने जाएं तो उन्हीं टॉपिकों को, उन्हीं क्वेश्चन को केवल पढ़ के जाएं जो बोर्ड के एग्जाम में आते हैं। तो यहाँ पे जितने भी महीना बताएं आप इन सभी महीनों में पढ़ के आप यहाँ तक क्या कीजिए कि दिसंबर महीने तक, यहाँ से पाँच महीने तक, ठीक है, पढ़ के पहले नोट्स अच्छे प्रॉपर ढंग से बना लीजिए और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन का एक सीरीज बना लीजिए अपना, और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को एक जगह लिख लीजिए। आपको पता है कि क्लास दस में बीस नंबर का बहुविकल्पी प्रश्न आता है, ये सबसे ज़्यादा आपको नंबर देता है। यदि बीस का बीस नंबर आपका सही हो जाते हैं बहुविकल्पी तो आप अच्छे नंबर प्राप्त करेंगे, ठीक है। आप फिर इसके बाद जनवरी और फरवरी जो महीना बचेगा आपका, उसमें आप केवल रिवीजन करते रहें, बार बार रिवीजन करें, प्रैक्टिस के सेट करें, इन सभी को आप करना पड़ेगा। अब देखिए आपका क्या है कि जो विषय है, सब्जेक्ट है, जैसे आप क्लास दस में क्लास दस के छात्र हैं तो आपको हिंदी पढ़ना है, साथ में विज्ञान पढ़ना है, गणित पढ़ना है, अंग्रेजी पढ़ना है और साथ में विज्ञान पढ़ सामाजिक विज्ञान पढ़ना है। इसके साथ में आपको कला, संस्कृति, उर्दू, कृषि, इन सभी सब्जेक्टों में से केवल एक सब्जेक्ट ही आपको पढ़ना रहता है। तो टोटल जो क्लास दस के छात्र उनको टोटल छः सब्जेक्ट, जैसे एक दो तीन चार पाँच, ये छठवां, तो छः सब्जेक्ट आपको पढ़ना रहता है और प्रत्येक सब्जेक्ट को आपको समय देना पड़ेगा। प्रत्येक सब्जेक्ट को आप डेली बाय डेली समय देते हैं। आप प्रत्येक सब्जेक्ट को आधा घंटा समय दीजिए, प्रत्येक सब्जेक्ट को आधा घंटा, जैसे गणित है, गणित को आप एक घंटा समय बना लीजिए, विज्ञान का एक घंटा बना लीजिए और इन सभी को आधा आधा घंटा भी समय देते रहेंगे तभी भी आपका सभी टॉपिक आपका चार से पाँच महीना मतलब क्लियर और प्रॉपर नोट्स भी बना सकते हैं। इतना काम आपको करना पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए आप क्लास बारह के छात्र हैं तो आप सभी को पता होगा कि हिंदी, गणित, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान या अंग्रेजी। तो देखिए यहाँ पे जो भौतिक विज्ञान और रसायन विज्ञान और गणित पढ़ते हैं तो उनको जीव विज्ञान पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ता है। आप सभी को पता है कि आपको बारह में केवल पाँच विषय पढ़ना पड़ता है, जैसे हिंदी पढ़ेंगे, गणित पढ़ेंगे, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान पढ़ेंगे तो उससे में आप जीव विज्ञान नहीं पढ़ेंगे, अंग्रेजी पढ़ेंगे, ठीक है। ये पांच सब्जेक्ट आपको बारह में पढ़ना रहता है। तो आप यदि पांच सब्जेक्ट को प्रॉपर जैसे आपको बेस्ट टाइम टेबल बताएं, फिर इसके साथ में आपको प्लानिंग बताएं, उस तरह से सभी सब्जेक्ट को आप कर लेंगे तो आप आसानी से नंबर को गेन कर सकते हैं। अब देखिए इसके साथ में आपको क्या करना है, इसमें देखिए मैथ और साइंस के आप सभी को पता है कि जब मैथ पढ़ते हैं और जब साइंस पढ़ते हैं तो कुछ समय के बाद आप फार्मूला को भूल जाते हैं।
अब फार्मूला आपका याद कैसे रहेगा, तो सभी आल फार्मूला को एक चार्ट बना के इस तरह, मतलब एक चार्ट बना लीजिए और सभी फार्मूला को, जैसे गणित है तो गणित के सभी फार्मूला को लिख लीजिए, बार बार उस फार्मूला को देखते रहिए और प्रत्येक फार्मूला पे एक या दो क्वेश्चन डेली बाय डेली लगाते रहिए, आपका सभी फार्मूला एकदम दिमाग में छप जाएगा। इसी तरह साइंस का भी रहेगा, तो साइंस का सभी फार्मूला आपका जैसे दर्पण हो गया, ठीक है, या रसायन विज्ञान के जो समीकरण इंपॉर्टेंट समीकरण हो गए, सभी समीकरण पढ़ने की जरूरत नहीं है, सभी समीकरणों को आपके पढ़ने की जरूरत नहीं है, बस केवल जो समीकरण बार बार बोर्ड के एग्जाम में पूछता है उसका भी आप समीकरणों को एक चार्ट बना के लिख लीजिए, बार बार समीकरणों को देखते रहिए, समीकरण याद करते रहिए। इस तरह आप क्या करेंगे, जब चार्ट बना लेंगे, बार बार देखते रहेंगे तो सभी आल फार्मूला आपके दिमाग में दम छप जाएगा। तो चार्ट जरूर बनाइएगा, ठीक है, यही टॉपर करते हैं जो आपको बता रहे हैं। सभी चैप्टर के इंपॉर्टेंट टॉपिक को आप क्या कीजिए कि एक जगह पर लिख लीजिए और उसको साथ में डेली बाय डेली रिवीजन करते रहिए। सभी विषय का ऑब्जेक्टिव भी आपको क्या करना है कि सभी विषय का जो ऑब्जेक्टिव, जो इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव है, जो पिछले साल के पेपरों में पूछा जा चुका है, उसको एक कॉपी पे एक जगह लिख लीजिए और उनको भी रिवीजन बार बार करते रहिए। अब देखिए इसके बाद क्या है कि अब आपको क्या करना चाहिए, अब उतना चीज़ आपको बता दिए। अब देखिए आपको क्या करना चाहिए, कम से कम तीन या चार साल का, तीन साल का हो या चार साल का प्रीवियस ईयर पेपर अपने पास रखिए। यदि आपके पास प्रीवियस ईयर पेपर नहीं है तो हम अभी आप सभी को प्रीवियस ईयर जो पेपर होता है उसका सॉल्यूशन कराएंगे। सभी प्रीवियस ईयर पेपर को आप डाउनलोड करके अपने पास रख सकते हैं, या गूगल पे भी जाएंगे तो आपको क्या करेगा, प्रीवियस ईयर पेपर मिल जाएगा। तो गूगल से आप प्रीवियस ईयर पेपर डाउनलोड कर सकते हैं। और यदि नहीं डाउनलोड कर पा रहे हैं तो आप यहाँ से जो आपको वीडियो सभी प्रीवियस ईयर जितने भी पेपर है उसका हम पूरा सॉल्यूशन आपको कराएंगे, उसका भी आप सॉल्यूशन देखते रहिए और सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को लिखते रहिए। इसके साथ में इंपॉर्टेंट नोट्स बना लीजिए। और मॉडल पेपर देखिए, मॉडल पेपर आपका 2024 का जो मॉडल पेपर है और 2025 का जो मॉडल पेपर होगा 2025 का, इसको ज़रूर आप पढ़ के जाइए। आपके मॉडल पेपर से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बोर्ड के एग्जाम में पूछे जाते हैं। यदि मॉडल पेपर आपके पास नहीं होगा तो आपको अभी मॉडल पेपर का भी सॉल्यूशन आपको कराएंगे, ठीक है। तो आप इन सभी पेपरों को ज़रूर एक जगह एकत्रित करके सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट को लिखिएगा। इसके साथ में क्वेश्चन पेपर जो रहता है उसको हल कीजिए और साथ में आपके मार्केट में इस समय क्वेश्चन बैंक आ गया होगा, क्या होगा, क्वेश्चन बैंक आ गया होगा, ठीक है। तो क्वेश्चन बैंक को क्या कीजिए, खरीद लीजिए। उसमें क्या होता है, क्वेश्चन बैंक में आपके जितने भी प्रीवियस ईयर के पेपर होते हैं सभी पेपर का उसमें आपको टॉपिक वाइज, जैसे गणित हो गया, हिंदी हो गया, जितने भी टॉपिक वाइज है उसका एक जगह लिख के दिया रहता है, जिससे आपको पढ़ने में आसानी होगा। आप उस क्वेश्चन बैंक को ज़रूर ले लीजिएगा और लेने के बाद उस क्वेश्चन बैंक को ज़रूर हल कीजिएगा, ठीक है।
अब देखिए आपको क्या करना है, यहाँ तक जितने भी इम्पोर्टेंट टॉपिक था आपको बताए हैं। इसके साथ में आपको क्या बताते हैं कि यहाँ पे देखिए, अब टॉपर बनने के लिए कुछ आदतें आपको दूर करना पड़ेगा, ठीक है। आज के ज़माना में वर्तमान जो समय चल रहा है उसमें सबसे ज़्यादा जो स्टूडेंट है सबसे ज़्यादा शॉर्ट वीडियो देखते हैं, इंस्टाग्राम का यूज करते हैं, व्हाट्सअप का यूज करते हैं और फेसबुक का यूज करते हैं। बस आपको क्या करना है कि चार पाँच महीने तक short video, Instagram, WhatsApp, Facebook, Twitter, जो अननेसेसरी जो आपकी यूज लायक नहीं है उसका कम से कम यूज करें, कम से कम यूज करें, ठीक है। आप लोग क्या करते हैं कि शॉर्ट वीडियो आप यूट्यूब पे खोलेंगे तो शॉर्ट वीडियो देखेंगे, एक वीडियो देखने के लिए खोलेंगे शॉर्ट वीडियो, आप क्या करेंगे दो घंटा इसी में बिता देंगे, तो आपका दिमाग क्या करेगा, हैंग करेगा। तो आपको ये नहीं करना है, शॉर्ट वीडियो देखना है तो केवल आधा घंटा देख लीजिए, ठीक है। इसके बाद मोबाइल बंद कीजिए, इसके बाद अपना पढ़ाई कीजिए। सबसे ज़्यादा देखिए आपको बोर्ड एग्जाम में टॉप करने के लिए सेल्फ स्टडी सबसे ज़्यादा कारगर होता है। आपको टॉप करना है तो जितने भी पॉइंट बताएं उसको नोट कीजिए और बुक से इम्पोर्टेंट जितने भी आपके टॉपिक उसको लिखिए और उसको बार बार पढ़िए। आपको गारंटी देते हैं कि आप बोर्ड एग्ज़ाम को टॉप करेंगे। बस इन सभी जो अननेसेसरी चीज़ है इनसे आप केवल दूर रहिए, ठीक है। यहाँ पे जितने भी पॉइंट थे आप सभी को बताएं, इन पॉइंटों को आप ज़रूर ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अब चलिए आपको वीडियो समाप्त करने से पहले एक थोड़ा सा आप लोगों के लिए शायरी सुना देते हैं। देखिए क्या है, जो शोर मचाते हैं भीड़ में, जो शोर मचाते हैं भीड़ में, भीड़ ही बनकर रह जाते हैं, वही पाते हैं ज़िंदगी में सफलता, जो खामोशी से अपना काम कर जाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसका तात्पर्य आप बस ये जाने, जितने भी पॉइंट बताएं आपको शोर करने की ज़रूरत नहीं है। अपने दोस्त मित्र के बार बार पूरे गांव में शोर करने की ज़रूरत नहीं है कि हम चार घंटा दस घंटा पढ़ रहे हैं, खामोशी से पढ़िए, ठीक है। आप जितने भी पॉइंट बताएं उनको देखिए, और जितने भी प्रीवियस ईयर पेपर की बात कहें, यदि आपके पास नहीं होगा तो उसका हम प्रॉपर वीडियो बना के अपलोड करेंगे, उन सभी वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दें। किसी भी पॉइंट पे आपको डाउट लगता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के पास वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें।